हेलो गाइस, आज हम rent a girlfriend chapter three twenty को explain करने वाले हैं। इस चैप्टर की स्टार्टिंग में Mizuhara और याइमोरी जाउन्स ऑफ गेम खेल रहे थे। नाम पे मत जाना क्योंकि rent a girlfriend वाले रियल नेम का एक दो लेटर चेंज कर देते हैं। इस गेम में आप एक कार्ड पिक करते हो और उस पे जैसा पैटर्न बना होता है वैसा हमें बॉल को बाउंस करके स्लॉट्स में डालना होता है। और Mizuhara और याइमोरी गेम खेल रहे थे। तभी वहाँ काजुया आता है और पूछता है ये कौन सा गेम खेल रहे हो? तो याइमोरी उसे गेम explain करती है जो मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ और वो बताती है Mizuhara ने तीनों बार मिस कर दिया है, मैं उसे गंदी तरह हरा रही हूँ। Mizuhara कहती है मैं इस गेम में बहुत बुरी हूँ और वो काजुया से पूछती है तुम खेलोगे? याइमोरी कहती है अगली बारी मेरी है तो वो मेरी जगह खेल लेंगे। काजुया कार्ड पे पैटर्न देखता है और बॉल थ्रो करता है और पहली बार में ही उसका स्लॉट में जाता है। याइमोरी कहती है क्या नेचुरल टैलेंट है। फिर वो Mizuhara से कहती है तुम और खेलोगी या नहीं? Mizuhara कहती है थोड़ी देर और खेलूंगी। वो एक और बार थ्रो करती है पर इस बार भी वो फेल होती है। फिर याइमोरी की टर्न आती है और उसका फिर स्लॉट में जाता है। उसका स्कोर सेवन था और Mizuhara का जीरो, इसीलिए वो कहती है हमारे बीच का डिफरेंस बहुत बड़ा है, हमें दोबारा जीरो से स्टार्ट करना चाहिए। Mizuhara कहती है मुझे थोड़ी प्रैक्टिस करने दो। काजुया सोचता है ये इस गेम की प्रैक्टिस करना चाहती है। याइमोरी कहती है तुम अपने दोनों लेग्स को बेंड कर लो, अपनी पोजीशन चेंज करके थ्रो करो। पर Mizuhara जो भी करती है फिर भी उससे नहीं होता। याइमोरी कहती है अब तो मैं बस यही कह सकती हूँ कि जाउन्स ऑफ के गॉड तुमसे हेट करते हैं। Mizuhara कहती है बस करो, तुम ऐसे कह रही हो जैसे मेरा बैड लक हो। काजुया सोचता है Mizuhara भी कभी कभी ऐसी चीजों के लिए एक्साइटेड हो जाती है। अगर मैं सही से सोचूं तो ये पहली बार नहीं है। साथ रहने के बाद मुझे कुछ रियलाइज हुआ, Mizuhara एक रेंटल गर्लफ्रेंड है। तो मुझे हमेशा लगता था वो एक स्ट्रेट फॉरवर्ड और बिजनेस गर्ल है, पर जब मैं इसके बारे में और सोचता हूँ तो रेंटल गर्लफ्रेंड को किसी का क्लोज फ्रेंड नहीं बनना चाहिए और अपने क्लाइंट से तो बहुत दूर रहना चाहिए। और इसीलिए वो ज्यादातर पोकर फेस और काम एटीट्यूड रखती है और अपने इमोशंस को छुपाने की पूरी कोशिश करती है। वो जो भी करती है उसमें वो पूरी मेहनत करती है। और इसी बीच याइमोरी Mizuhara को इस पोजीशन से थ्रो करने को कहती है। Mizuhara ट्राई करती है पर वो फिर मिस कर देती है। वो फिर दोबारा ट्राई करती है और इस बार बॉल स्लॉट में जाता है। कासुया कहता है जब वो एक्साइटेड होती है तो भी बहुत क्यूट लगती है और Mizuhara बहुत खुश हो रही थी। वो कह रही थी इस बार तो बॉल डायरेक्ट स्लॉट में गई, किसी बॉल से टकराई भी नहीं। वो बहुत ज्यादा खुश हो रही थी। फिर वो अपने इमोशंस कंट्रोल करती है और दलिया बनाने का बहाना बनाकर चली जाती है। याइमोरी कहती है सो क्यूट। काजुया मन में कहता है मैंने इतना हार्डली अपना सर नोड किया कि मेरी गर्दन टूटते टूटते बची। और यहीं पे ये चैप्टर एंड होता है।